सीधा रुख करते हैं जैसलमेर का। तनोट माता के दर्शन करने पहुंचे हैं यहाँ कांग्रेस विधायक राजेंद्र गुढ़ा, भंवर सिंह भाटी यहाँ मंदिर पहुंचे हैं। दोनों अपने परिवार के साथ यहाँ मंदिर पहुंचे और हमारे साथ हमारे सहयोगी लक्ष्मण राघव जुड़ गए हैं जैसलमेर से। लक्ष्मण, यहाँ विधायक जो है तनोट माता मंदिर में दर्शन के लिए पहुंचे हैं, क्या कुछ तस्वीरें आप यहाँ देख रहे हैं?
देखिए, Rajasthan का सियासी सरगर्मियां कितनी बढ़ी हुई हैं ये आप जानते हैं। शक्तिपीठ है तन्नोट मंदिर, यहाँ पर इतिहास है, किस्से हैं, माता की शक्ति की कहानियां हैं, किस तरह से युद्ध में हुआ और कहीं ना कहीं जो युद्ध कहिएगा, जो सियासी युद्ध कहिएगा जो लड़ा जा रहा है, उसमें राजेंद्र गुढ़ा वो शख्स हैं जो बसपा से शामिल होने वाले विधायकों के कहीं ना कहीं अगवा थे और इनको लेकर लगातार बातें हो रही हैं।
जी।
मंत्री हैं भंवर सिंह भाटी, वो उनके रिलेटिव भी हैं, वो भी यहाँ पर साथ पहुंचे हैं। तो सबसे पहले हम राजेंद्र गुढ़ा साहब से बात करते हैं। गुढ़ा साहब, बसपा को लेकर बड़ी बेचैनी है, कहा यह जा रहा था अब जब कांग्रेस में आप आ गए, बसपा जिस तरह से व्हिप जारी किया गया और अब हाई कोर्ट ने आपको नोटिस तामील कराए, तो कहते हैं लोग कि जब कोर्ट का नोटिस आता है थोड़ा तनाव होता है, तो क्या राजेंद्र गुढ़ा एंड जो दूसरे लोग हैं थोड़ा बहुत तनाव हुआ क्या?
मुझे तो कभी तनाव हुआ ही नहीं, मैं तो तनाव दूसरों को देता हूँ, तनाव ले, कभी लेता तो हूँ ही नहीं। बाकी दूसरी बात है कि ये दल बदल के लिए सीधा सीधा कानून बना हुआ है, दो तिहाई मेंबर कभी भी कभी कभी पार्टी बदल सकते हैं। यहाँ तो सारे के सारे दो बार गए। इस Rajasthan के हित के लिए, सरकार के स्थायित्व के लिए, इस प्रदेश के हत हित के लिए अशोक जी गहलोत से बढ़िया दूसरा कोई फेस नहीं है। मैं डे वन से ही कह रहा हूँ, शुरू से मेरा यही रहा है। अशोक जी को हम पर्सनल सपोर्ट करते हैं। मैंने अब भी नहीं, 2008 में भी मैं 6 बसपा के विधायकों को, मैं विधायक दल का नेता था और 2008 में मैं 6 को पहले भी लेके गया था, जो उस टाइम में भी सरकार माइनॉरिटी में थी। और अब की बार ये दोबारा माता तरनोट के प्रांगण के अंदर हम यहाँ प्रार्थना करने के लिए आए, या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्था नमस्ते,
तो क्या मांगा आपने? अशोक गहलोत की कुर्सी सुरक्षित रहे?
या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
लेकिन सचिन पायलट कैंप के जो लोग हैं वो अभी भी बहुत सारी बातें कर रहे हैं। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि अभी भी संभावनाएं हैं, खोली रखनी चाहिए ये बातें, भाजपा के अपने दावे हैं, भाजपा लगातार जिस तरह से प्रहार कर रही है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, सचिन जी पहली बार एमएलए बने, पहली बार विधायक बने और उनके वो प्रदेश अध्यक्ष भी थे Rajasthan के, और उनके पास पंचायत राज जैसा बहुत महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट था, पीडब्ल्यूडी उनके पास थी। और मैं जहाँ तक समझता हूँ सचिन जी की तो बहुत बढ़िया स्थिति थी, पता नहीं क्या किसके चक्कर में आके उन्होंने क्यों ऐसा किया। और मामला वो है नहीं। मैं तो आपके माध्यम से बता देना चाहता हूँ कि ये BJP के प्रदेश अध्यक्ष सतीश जी पूनिया जी को कि आप अपने बेहतर की रखवाली करो, ये आपका सामान सरक गया है, और मैं गारंटेड कह रहा हूं सतीश जी पूनिया, विधानसभा में चौदह तारीख को आप, चौदह तारीख को आप बेहतर को प्रेजेंट कर देना। यदि आप पंद्रह चौदह तारीख को बेहतर विधायकों को BJP के पक्ष में प्रेजेंट करें, मेरा नाम बदल देना।
पर वो तो कह रहे हैं कि सरकार डरा रही है इसलिए विधायकों को, जिस तरह फोन टैपिंग की बात हुई, कह रहे हैं होटल से निकलने नहीं दे रहे, ये तमाम बातें कही जा रही है भाजपा की तरफ से।
मैं मैं कह रहा हूं जिनके खुद के घर शीशे के बने हुए, दूसरों के घर पत्थर फेंकने से क्या मतलब है? खुद का सामान उस, उस, उससे कंट्रोल हो नहीं रहा। और चौबे जी छब्बे जी बनने के लिए चले थे, दुबे जी रह जाएंगे। सतीश जी पूनिया पहली बार विधायक बने, उन्होंने हार ही हार देखी है, यूनिवर्सिटी में हारे थे, फिर विधानसभा हारी। ए BJP महान पार्टी है जो उनको प्रदेश अध्यक्ष आप आगे वाले चुनाव भी आएंगे, ये भी आएंगे, पता चल जाएगा। अपने बेहतर को बचाओ।
आज जो अब रवाना हुए हैं विधायक राजेंद्र गुढ़ा जी, आपको जानकारी है, क्या कहेंगे इस बात को लेकर? पहले तो ये भाजपा लगातार आप लोगों पर सवाल उठा रही थी कहीं ना कहीं कि आपकी बाड़ेबंदी की गई है, आपको लग्जरी लाइफ में रखा गया है, खूब आलीशान होटल में रखा जा रहा है, अब वो लेके जा रहे हैं, उसको लेकर कुछ कहेंगे?
देखिए, हम तो जन्मजात लग्जरी लाइफ जीते हैं, है ना। जिस घर में मेरा जन्म हुआ, जहाँ हमारा जन्म हुआ, वहाँ हम तो लग्जरी उसको कुछ समझते नहीं इन चीज़ों को। लेकिन मैं आपको बता दूं, हमें न तो कोई न तो हमें कोई बाड़ाबंदी कर सकता, न हम कभी बाड़ाबंदी हुए। बाड़ाबंदी बंदी जैसी कोई चीज़ ही नहीं है। आपके सामने खड़े हैं, यहाँ खड़े हैं। और अब ये तो अब माता तनोट माता के दर्शन करने के लिए आए हैं, परिवार सहित आया हूँ। और बहुत
नहीं, ये बात चली कि मिलने नहीं दिया जा रहा, अंदर कैद किया जा रहा है, आपकी भी कुछ खबरें चली शायद आज।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये तो पता नहीं क्यों मीडिया कैसे उनके पास क्यों कहाँ से अब रोज उनको हर घंटे अलग अलग न्यूज़ देनी पड़ती है, तो, तो चला देते होंगे। बाकी ऐसे ऐसी कोई बात नहीं है। कभी मुझे है ना, मुझे नहीं लगा कभी किसी को रोका होगा।
अच्छा, एक बात कह रहे हैं कि अशोक गहलोत जो है वो गांधीवादी तो भला ही है, सतीश पूनिया हो चाहे भाजपा हो, लेकिन सवाल बहुत उठाए जा रहे हैं अशोक गहलोत पर।
देखिए, मैं आपको बताऊं, तीसरी बार का मुख्यमंत्री है, तीसरी बार, तीन बार केंद्र में मंत्री, तीन पांच बार जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया के, और तीन बार पीसीसी के अध्यक्ष अशोक गहलोत, अशोक जी गहलोत का कोई मुकाबला Rajasthan की धरती पर नहीं है और उनसे बढ़िया लीडरशिप कोई नहीं हो सकती। हमें लड़ना तो कोरोना से चाहिए था और लड़ गए है दूसरे काम में। लेकिन मैं बताना चाहता हूं, चाहे इनका केंद्रीय नेतृत्व हो, चाहे इनका प्रदेश नेतृत्व हो, अपने बेहतर को संभालो। आपके बेहतर हैं वो ठीक नहीं है।
पर कह रहे हैं कि धड़कनें तो इधर बढ़ी हुई है, क्योंकि जिस तरह से किया गया, और ये ये भी कहा जा रहा है कि जिस दिन आ, होटल में जब तक सरकार है तब तक सुरक्षित है। ये देखिए भाजपा के आरोप हैं।
देखिए बा, आप आपको बताऊं, सरकार तो मंत्री जी होटल से बाहर खड़े, ये कहाँ सरकार है? सरकार तो जयपुर में बैठी है, बाहर है। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तो आपको एक बात निवेदन कर देता हूँ कि न तो सरकार राज्यसभा में क्या क्या बोल रहे थे, कितने वोट पड़े आपके सामने, चौदह तारीख को फिर आपको पता चल जाएगा, कोर्ट के जो फैसले होते रहेंगे। मेरा तो आपसे निवेदन है कि ये है ना, ये झूठों की मकारों की पार्टी है और ये करते धरते कुछ नहीं है, सिर्फ नारे लगाते हैं और इनका कोई लेना देना नहीं है। इनका खुद का घर सुरक्षित नहीं है। सारे के सारे विधायक कांग्रेस के पूरे के पूरे विधायक, पूरे विधायक जितने राज्यसभा में वोट आए थे वो के वो सारे के सारे वोट वो हमारे फ्लोर टेस्ट के अंदर आएंगे सारे।
नहीं, पर आपको एक, एक सवाल बनता है साहब, फिर आपको क्यों लग, क्यों लगता है भाजपा वाड़ेबंदी क्यों कर रही है?
और इनके जो
फिर कुछ तो प्लान है कि नहीं?
भाजपा के कमजोर लोग हैं, इनका नेतृत्व भी कमजोर है और ये अंदर से घबराए हुए हैं और इनके अंदर क्या है कि ये मेरी जानकारी के हिसाब से ये कमजोर लोग हैं।
तो क्या ये माने कि जो जिस तरह की बातें आ रही है, कुछ निर्दलियों को प्रलोभन देने की बात है, ये सब सही है क्या? कुछ खलबली तो है सूर्यगढ़ में?
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, अशोक जी गहलोत साहब के बारे में सारी दुनिया जानती है और उनका जो कार्यकाल रहा अठानवे से तीन के बीच में और आठ से तेरह के बीच में, ये कार्यकाल, ये सारी बातें उनके ऊपर लागू नहीं होती। जिस जगह पैसे का लेन देन हो रहा है और हो रहा है, सारे लोगों को ओपन हो रहा है, खुलेआम हो रहा है। उन्होंने मंडी लगा दी Rajasthan, इस लोकतंत्र को उसने इस लोकतंत्र का सौदा कर दिया।
पर कहा जा रहा है नोटिस तो आप लोगों को जो दिया है उसका जवाब तैयार कर लिया आप लोगों ने?
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, सारे के सारे संवैधानिक पद, सारे संवैधानिक पद जिनको, जिनकी आस्था इन लोगों ने खरीद ली, किस तरीके से गवर्नर साहब के साथ इन्होंने किया, किस तरीके से संविधान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। और हमारे नोटिस तो सीधे पड़े हैं, दो इससे पहले भी ये छह के छह विधायक दो हज़ार आठ में पहले भी गए थे और एक को पड़े कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, एक बात और, आखिरी सवाल, ये कहा जा रहा है कि कुछ जो लोग ये चाहते हैं कि सचिन पायलट वापस लौट कर आए, तो क्या इसको लेकर कोई है कुछ?
देखिए, ये मामला दिल्ली को करना है, यहाँ इन लोगों को करना है, ये पंचायती मेरे हाथ में नहीं है।
तो चलिए, आपकी पंचायत ये है कि सरकार बच जाएगी।
सरकार बच जाएगी, BJP के बेहतर नहीं रहेंगे, कम हो जाएंगे।
तो।